Hi everyone, welcome to Kitchen Affairs. आज मैं आपके लिए एक बढ़िया से King Fish Fry की Recipe लेकर आई हूँ। बहुत ही आसान सी Recipe है और खाने में तो ज़बरदस्त लगता है। तो चलते हैं, शुरू करते हैं और देख लेते हैं King Fish Fry की ये डिलीशियस सी Recipe. यहाँ मैं आठ इस तरह के बड़े बड़े साइजेस के king Fish के पीसेस ली हूँ। इसको अच्छे से पूरा क्लीन कर लेंगे और फिर एक किचन टॉवल से पैड ड्राई करके इसको सुखा लेंगे। ध्यान रखिएगा कि फिशेस में पानी नहीं रहना चाहिए। अब सबसे पहले हम एक मसाला प्रिपेयर करेंगे, जिसके लिए मैं यहाँ पे ली हूँ तीस लहसुन, एक इंच अदरक, एक मीडियम साइज प्याज और वन फोर्थ कप धनिया पत्ता। इन सभी चीज़ों को हम एक ब्लेंडिंग जार में डालेंगे। प्याज, अदरक, लहसुन, धनिया पत्ता, इन सब के साथ ही हम इसमें डालेंगे एक टीस्पून काले मिर्च, दो टीस्पून साबुत धनिया, दो टीस्पून ज़ीरा। इसी में ही हम नमक स्वाद के हिसाब से डाल देंगे। इसी के साथ ही इसमें जाएगा एक टीस्पून हल्दी, तीन teaspoon Kashmiri red chilli powder, ये ज़्यादा तीखा नहीं रहता है। एक मीडियम साइज नींबू का पूरा रस इसमें डालेंगे। तीन हरी मिर्ची डालेंगे, कम ज़्यादा कर सकते हैं टेस्ट के हिसाब से। और साथ ही में दो टेबलस्पून पानी डाल के इन सभी चीज़ों को अच्छे से पूरा ब्लेंड करके एक मसाला प्रिपेयर करेंगे। मैंने इसे अच्छे से ब्लेंड कर लिया है, आप देख सकते हैं हमारा मसाला एकदम रेडी है। अब एक एक मछली के पीसेस को लेंगे और इसके ऊपर मसाले को अच्छी तरह से पूरा कोट करेंगे। हाथों के हेल्प से मसाज करते हुए अच्छे से मसाले को लगाइएगा। आप देख सकते हैं किस तरह मैं लगा रही हूँ। इसी सेम तरीके से बाकी के सारे Fish के पीसेस के ऊपर इस मसाले को हम कोट करेंगे। मसाला पूरी तरह से मछली के पीसेस में कोट होना चाहिए। मसाले को सारे Fish के पीसेस में मैंने अच्छे से लगा लिया है। अब इससे 15 से 20 मिनट मैरिनेट होने के लिए हम छोड़ देंगे। 20 मिनट के बाद गैस पे एक पैन चढ़ा के उसमें सरसों का तेल डालेंगे और तेल जैसे ही गर्म होगा इसमें डालेंगे सात से आठ लहसुन, आठ से दस कड़ी पत्ते भी डाल देंगे। आठ से दस सेकंड वेट करेंगे और उसके बाद मछली के पीसेस को डालेंगे। मीडियम से हाई फ्लेम में पाँच से सात मिनट एक साइड को Fry होने देंगे। पैन को ओवरक्राउड मत कीजिएगा और जब तक एक साइड ना हो जाए इसे पलटिएगा मत। सात मिनट के बाद जब नीचे की तरफ से ये अच्छे से Fry होके गोल्डन ब्राउन कलर हो जाए, इसे पलट के दूसरे साइड को भी पाँच से सात मिनट मीडियम से हाई फ्लेम में हम Fry होने देंगे। इसे बार बार पलटिएगा मत, नहीं तो मछलियाँ टूट सकते हैं। जब भी इसे पलटें बहुत ही केयरफुली आराम से पलटिएगा। ईच साइड पाँच से सात मिनट Fry कर लेने के बाद ये हो चुका है। आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया सा गोल्डन ब्राउन कलर आके फिशेस हमारे Fry हो चुके हैं। इसे गर्मा गर्म नींबू के स्लाइसेस और प्याज के साथ सर्व कीजिए, बहुत ही टेस्टी लगता है।
तो
आप भी जरूर इस King Fish Fry की Recipe को घर पे ट्राई कीजिए और कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताइएगा। और Recipe अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।
आप देख सकते हैं ये कितने अच्छे से Fry हुआ है और बहुत ही डिलीशियस लग रहा है खाने में।
फिर एक नई Recipe के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।